सीडी न्यूज के वीकली एपिसोड नमबर 3 में आप सबका स्वागत है तो हे गाइज मेरा नाम है ओम और आप देख रहे हैं कॉमिक डैमेंशन तो चलिए प्राडम्ब करते हैं तो इस वीक की सबसे बड़ी न्यूज ये है आप लोगों को दी सूसाइड स्कॉर्ड मुवी से बनी फैन की नहीं क्रस रैट कैचर यादी होगी तो जेम्स गर्ण की अपकमिंग मार्वेल मुवी गार्डियन्स ऑफ दी गैलेक्सी वॉल्यूम 3 में एक्ट्रेस डैनियला मालकोयर को कास्ट कर लिया गया है या फिर हो सकता है कि जैसे मैंकिस का रोल प्ले करने वाली एक्ट्रेस पॉम्प्लेमेंटिव का एक छोटा सा कैमियो था दी सूसाइड स्कॉर्ड में वैसे ही हमें इस एक्ट्रेस का कुछ कैमियो काइंड ओफ नजर आ जाए वैसे अभी हम इस पर कुछ कह नहीं सकते बस इसका कैरेक्टर रैट कैचर की तरग चूट ही रहने दना जेम्स वहिया और कास्टिंग से याद आया एक्ट्रेस इसावेल मर्सेट को कास्ट कर लिया गया है डकोटा जॉनसन की मैडम वैब मुवी में वैसे जिन लोगों को ये नहीं पता, ये वही एक्ट्रेस है जिन्होंने डोरा दी लॉस सेटी अफ गोल में डोरा का रूल प्ले किया था वैसे मैं तो मैडम वैब मुवी के लिए एक्साइटेड नहीं हूँ मॉर्वियस मुवी के बाद बस इस मुवी को डकोटा जॉनसन के वज़े से देख लूँगा और अब ये कन्फर्म हो गया है कि डॉक्टर स्ट्रेंज इन दी मल्टिवर्स ऑफ मैडनेस डिजनी प्लेस पर 22 जुन को आ जाएगी और अब कुछ रिउमर्स के एक्कॉडिम मार्वल वर्ट कर रहा है स्टार फॉक्स के स्पीन ओफ प्रोजेक्ट पर हो सकता है कि ये स्पीन ओफ चल भी जाए क्योंकि इस मुवी में हैरी स्टाइल जैसे बड़ा नाम जुड़ा हुआ है एंड बांकि ये कन्फर्म नहीं है कि ये सोलो प्रोजेक्ट आएगी या नहीं बट वैसे मैं कहूंगा कि इटर्नल्स को लेकर ऐसे फालतू के स्पीन ओफ ना बनाए मार्वल को एक बड़ियां सा इटर्नल्स का सीक्वल बनाना चाहिए ऐसे स्पीन ओफ सोस बना कि टेरेक्टर्स को मिल करके बस इस्टूडियो को सिर्फ फाइनेंसियल प्रॉफिट होगा और कुछ भी नहीं मैं तो चाहता हूँ कि ऐसे पालतू के स्पीन ओफ को ना बनाके मार्वल को इटर्नल्स की फ्रेंचाइस का जिम्मा ग्रोईजाओ को ही दे देना चाहिए जैसे उन्होंने जेम्स गन को दे दिया है तो अब सीधा चलते है डीसी के न्यूस अपडेट्स पे तो जैसा कि आप सबको पता ही है कि डीसी बड़े जोडो सोरों से वर्क कर रहा है ब्लू बिटल मुवी पे तो हाल ही में मार्केट में नया रूमर आया है कि जाने माने अक्टर जेसन सुडेकिस हमें इस मुवी में विलन के रोल में नजर आएंगे वैसे अभी फिलहाल ये रूमर है तो पक्का ओफिसेल सोर्सेज इस न्यूस को कनफर्म कर ही देंगे और डीसी के अपकमिंग मुवी ब्लैक आडम का ट्रेलर नेक्स्ट वीक 8 जून को रिलीस हो जाएगा वैसे इंडिया में शायद अगले दिन यानी 9 जून की सुभा को देखने को मिल सकता है और बांकी देखते हैं कि ट्रेलर कैसा होता है वहें डिसकवरी और वार्नर ब्रोज के सीओ डेविड जैसलोग काफी स्ट्रिक्ट हो गये हैं अपने डीसी यून में आर्क और वीजन को बढ़बात करने में टॉबी एमरिक का भी हाथ था एक्च्वल में ये एब्जेक्यूटिप्स बारवार्ट जैक के प्रोजेक्ट में दखल देते थे इसलिए जैक को ये मैनेजमेंट पसंद नहीं थी खेर ये सब तो बाते पुरानी है बट ऐसा ल दे रहे हैं तो मैं कहूंगा कि उन्हें एक बड़िया विजनरी आदमी को एप्रोच करना चाहिए जो कि बिजनेस बैक्ग्राउंड से भी फैमिलियर हो बाकी देखते हैं कि क्या होता है मुझे तो लगता है कि डेविड डी सी यू को स्टेंड पर लाकर ही रहेंगे और सा आया गया है स्पेशल स्क्रीनिंग के तोर पे तो कांस फिल्म फैस्टेवल के स्क्रीनिंग पे एलवेस मुवी को 12 मिनर तक की स्टेंडिंग ओविशन दी गई है क्रिटिक्स और एक्जिक्यूटिप्स के द्वारा और कहा ये जा रहा है कि इस मुवी के हर एक एक्टर ने अपने कैरेक्टर को जिया है और सबसे ज़्यादा तारीफ मिल रही है टॉम हैंक्स और ऑस्टिन बटलर को मतलब भाई कुछ तो बात है इस मुवी में सच कहूं तो मैं इस मुवी के लिए प्रसनली बहुत ज़्यादा एक्साइटेड हूं और डिजनी की अपकमिंग पिन वाइट यह सेट फोटोज निकल के सामने आई है वैसे टीजर ट्रेलर में देखते हैं कि इसकी प्रेजेंटेशन कैसी होगी और जॉन फैपरो ने यह कंफर्म कर दिया है कि वो मैंडलोरियन के सीजर 4 की स्क्रेट पर काम कर रहे हैं तो गाइस इस वीक की कुछ इतनी ही अगर वीडियो अच्छी लगे हो तो लाइक करना चैनल पे ने हो तो सब्सक्राइब करना मिलते हैं आप्स वीडियो में तिल देख यार गुडबाई